नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। मैं विद्याशंकर तिवारी हूँ। Andhra Pradesh वो पहला राज्य होगा जहाँ पे कि पांच डिप्टी सीएम होंगे। इसके पहले जिन भी राज्यों में ऐसा प्रयोग हुआ वहाँ एक डिप्टी सीएम, दो डिप्टी सीएम होते रहे। जैसे उत्तर प्रदेश में इस समय दो डिप्टी सीएम हैं। लेकिन Andhra Pradesh एक उदाहरण पेश करने जा रहा है। इसमें अलग अलग समुदाय के जितने वहाँ के महत्वपूर्ण समुदाय हैं सबसे एक एक डिप्टी सीएम बनाया जा रहा है, जिसमें अनुसूचित जाति है, अनुसूचित जनजाति है, बैकवर्ड है, अल्पसंख्यक है और कापू समुदाय है। तो ऐसे में सवाल उठता है कि क्या डिप्टी सीएम या डिप्टी प्राइम मिनिस्टर को कोई विशेष अधिकार होता है, क्यों बनाए जाते हैं, आखिरकार ऐसा बनने से उन्हें क्या मिलता है, इसी पे बातचीत करेंगे। तो सबसे पहले हम डिप्टी पीएम की बात करते हैं। देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू थे और पहले deputy prime minister Sardar Vallabh Bhai Patel थे। उनका जितने बहुत कम का समय का कार्यकाल रहा, वो गृह मंत्री भी थे। उन्होंने ही रियासतों का एकीकरण किया था। लेकिन असली डिप्टी प्राइम मिनिस्टर का पद चर्चे में तब आया जब बीपी सिंह प्रधानमंत्री बने और देवीलाल डिप्टी पीएम बने थे। बड़ा मज़ेदार वाकया हुआ था उनके डिप्टी पीएम बनने को लेकर के। हुआ ये था कि उस समय आर वेंकटरमन जो है राष्ट्रपति हुआ करते थे और जब शपथ ग्रहण समारोह में शपथ दिलाने की बात आई तो देवीलाल इतना रट लिए थे उप प्रधानमंत्री पद को कि जब वो शपथ दिला रहे थे मंत्री के रूप में तो वो बार बार उप प्रधानमंत्री बोल रहे थे देवीलाल जी। जिसने भी उनको समझाया था, जिसने भी बताया था, वो बार बार बोलते रहे। बीच बीच में आर वेंकटरमन ने जो है टोका, लेकिन जब देखा कि वो नहीं मान रहे हैं तो फिर उन्होंने उसी रूप में उनको शपथ लेने दिया था। अपनी तरफ से उन्होंने मंत्री पद ही बोला था। इसके बाद ये पूरा का पूरा मामला चला गया सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज हुआ और वहाँ पे बात ये आई कि ये डिप्टी पीएम के रूप में शपथ कैसे ले सकते हैं, क्योंकि संविधान में इसकी कोई व्यवस्था नहीं है। ठीक इसी तरह से डिप्टी सीएम की भी संविधान में कोई व्यवस्था नहीं है। तो जब सुप्रीम कोर्ट में ये मामला गया और वहाँ पे चैलेंज किया गया तो उस समय अटार्नी जनरल हुआ करते थे सोली सोराब जी। उन्होंने कहा कि उन्होंने बड़ा अच्छा तर्क दिया था। उन्होंने कहा था कि उप प्रधानमंत्री काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का एक मेंबर होता है और उसके बाद से बीपी सिंह ने जैसे तैसे उनके साथ निभाया। बाद में बीपी सिंह से उनका बीच पड़ा, फिर वो रिजाइन किए, फिर आगे बहुत सारी गतिविधियां हुई। यहाँ पे मुद्दा ये है कि डिप्टी प्राइम मिनिस्टर और डिप्टी सीएम का कोई किसी पद का, इस तरह के पद का जिक्र भारतीय संविधान में नहीं है। और जो भी डिप्टी पीएम होता है या डिप्टी सीएम होता है, वो जो शपथ लेता है वो मंत्री पद, मंत्री के रूप में ही शपथ लेता है। वो डिप्टी सीएम सिर्फ कहने के लिए होता है कि आप अपने प्रदेश में या देश में ये संदेश दे सके, कह सके कि मैं डिप्टी प्राइम मिनिस्टर या डिप्टी चीफ मिनिस्टर हूँ। तो ये है डिप्टी प्राइम मिनिस्टर और डिप्टी चीफ मिनिस्टर के पद की हकीकत सिर्फ और सिर्फ वो एक कैबिनेट मिनिस्टर ही होते हैं। तो Andhra Pradesh में जो jagan mohan reddy ने नया एक्सपेरिमेंट किया है, सभी समुदायों से जो उन्होंने एक एक डिप्टी चीफ मिनिस्टर बनाया है, उसको लेकर के चर्चा हो रही है कि वहाँ पे कुल विधानसभा की 175 सीटें हैं, एक सौ इक्यावन सीटें उन्होंने जीती है और टीडीपी ने जो है 23 सीटें जीती है। चूँकि वो बम्पर मेजोरिटी से पहली बार आए हैं और पहली बार मुख्यमंत्री बन रहे हैं, इसलिए वो सबको साधने की कोशिश कर रहे हैं। इसके अलावा प्रशांत किशोर ने दो साल से मई 2017 से लेकर के और मई 2019 तक जिस तरह से मेहनत की थी और जिस तरह से फील्ड में निकल करके उन्होंने वायदे किए थे jagan mohan reddy ने, उन सारे वायदों को निभाने की कोशिश कर रहे हैं। उसी में से एक ये भी देखा जा रहा है कि सारे जातियों को, सारे समुदायों को वो कैसे साधने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसे जातियों और समुदायों को साधने भर से जोड़ करके देखा जा सकता है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं, संवैधानिक महत्व उसका कुछ भी नहीं है। तो आप ऐसी खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल InKhabar। उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट जरूर करें। Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।